हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Desi tadka food में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बिल्कुल सिंपल तरीके से बनने वाली तीन तरह की चटनी, जो सिर्फ लाल मिर्ची और नमक से बनकर तैयार होगी। आपको इसके अलावा कुछ नहीं चाहिए। इसे बनाने के लिए हमने पुदीना लिया है, एक पुदीने की बनाएँगे। इसके बाद हमने लहसुन लिए, एक तरह की चटनी हम लहसुन से बनाएँगे और हरा धनिया लिया है, एक तरह की चटनी हम हरे धनिया से बनाएँगे। अब हम स्टार्ट करते हैं बनाना। सबसे पहले हम हरा धनिया की चटनी बनाएँगे। इसके लिए हमने हरा धनिया लिया है, इसको अच्छे से वॉश कर लिया है और इसको अच्छे से हम कूटेंगे। आप चाहो तो इसे मिक्सी जार में भी बना सकते हो, लेकिन हम इसको कूट कूट के ही बनाएँगे। इससे ये खाने में ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। ये हमने आधा हमारा हरा धनिया कूट लिया है। अब इसके अंदर हम एक चम्मच भर के नमक ऐड करेंगे। आपको नमक ज़्यादा डालना है, नमक की क्वांटिटी आपको कम नहीं करना है। नमक डालने के बाद हम फिर से इसे कूटेंगे ताकि ये धनिया अच्छे से बारीक हो जाए। जब तक धनिया बारीक नहीं होता, जब तक हमें इसे कूटना है। ये हमारा धनिया अच्छे से बारीक हो गया है। अब इसके अंदर हम लाल मिर्ची ऐड करेंगे। आपको ऐसे ही धनिया को बारीक कूटना है। इसके अंदर हमने लाल मिर्ची ऐड कर दी है। ये हमारी लाल मिर्ची ज़्यादा तेज़ नहीं है, तीखी नहीं है, इसलिए हमने दो चम्मच डाली है। अगर आपकी लाल मिर्ची तीखी है तो आप इसके अंदर एक चम्मच ही लाल मिर्ची डालिएगा और इसे एक बार फिर से कूटेंगे। ये हमारी चटनी बनके तैयार हो गई है। इसे एक बोल में निकाल लेंगे। ये हमने इसे बोल में निकाल लिया है। ये हमारी चटनी चार हफ्तों तक ख़राब नहीं होगी। बिना फ्रिज में स्टोर किए हुए आप इसे बाहर ही रख सकते हो। अब इसी तरह से हम पुदीने की चटनी भी बनाएँगे। सेम प्रोसेस इसी तरह से रहेगा। पुदीने को भी हमें बारीक कूटना है। जब तक ये बारीक नहीं होता, जब तक हमें इसी तरह से इसे कूटना है। ये हमारा पुदीना आधा बारीक हो गया है। इसी स्टेज पे हम नमक डालेंगे। आपको सारी चटनियों में नमक का ध्यान रखना है, नमक ज़्यादा ही डालना है। ये चटनी में नमक ज़्यादा ही पड़ता है। इसके बाद फिर हम कूटेंगे। ये हमारा पुदीना भी बारीक हो गया है। इसके अंदर भी हम रेड चिली पाउडर ऐड करके मिक्स करेंगे।
और एक बार थोड़ी देर और हम इसे कूटेंगे। ये हमारी पुदीने की चटनी भी बनकर तैयार हो गई है। इन सारी चटनियों को आप बिना फ्रिज के ही स्टोर करके बाहर ही रख सकते हो। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। इसी तरह से हमें लहसुन की चटनी भी बनाना है। इसी प्रोसेस से हमें लहसुन को भी कूटना है। दरदरी हो जाए जब तक इसे कूटना है। ये हमारी लहसुन दरदरी हो गई है। इसके अंदर भी हम वैसे ही नमक ऐड करेंगे जैसे पहले की चटनियों में ऐड किया था, और इसे भी अच्छी तरह मिक्स करके फिर कूटेंगे। नमक डालने से ये होता है कि ये जल्दी बारीक हो जाती है। ये हमारी लहसुन भी बारीक हो गई है। इस स्टेज पे इसके अंदर हम रेड चिल्ली पाउडर ऐड करेंगे। तीनों चटनियों का प्रोसेस सेम ही रहेगा। रेड चिल्ली भी इसके अंदर अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर और हम इसे कूटेंगे। ये हमारी लहसुन की चटनी भी बनकर तैयार हो गई है। ये हमारी तीनों चटनियाँ बनकर तैयार हो गई है। आपको भी ऐसे ही बनाना है। ये जितनी दिखने में अच्छी है उतनी खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगती है। एक बार इसे आप ज़रूर बनाइएगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। धन्यवाद।